दोस्तों आंसर की पे सही तरीका क्या है objection लगाने का, इस वीडियो में हम कंप्लीट प्रोसेस देखेंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि आपने मान लिया तीन क्वेश्चन पे objection लगाना था और आपने अभी एक ही क्वेश्चन पर objection लगाया और आपने सोचा कि दो क्वेश्चन पे बाद में लगा दूंगा, तो क्या आप बाद में लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते? क्या तीनों objection आप एक साथ लगा सकते हैं और क्या आप अपने objection को चेंज कर सकते हैं या नहीं चेंज कर सकते? दोस्तों इस वीडियो में हम ये सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस telegram channel पर मैंने यहाँ पर सारे प्रूफ डाल दिए हैं जो जो आपको चाहिए होते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से तो मैं आपको पीडीएफ दिखा देता हूँ। तो इस तरह से सारे पीडीएफ प्रूफ्स दोस्तों यहाँ पे डाल दिए हैं, लगभग लगभग ऑलमोस्ट ये जैसे सत्रह पेज की ये पीडीएफ है, ठीक है। और भी बहुत सारी पीडीएफ डाल और भी दोस्तों यहाँ पर अपने इस यूट्यूब telegram channel पर HSSC CET Official 2022-23 इस पर यहाँ पर दोस्तों आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एनसीईआरटी बेस्ड के प्रूफ हैं, ठीक है। मैक्सिमम प्रूफ दोस्तों मैंने डाल दिए हैं, कोई एका दुक्का बच रहा होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वो भी प्रूफ यहाँ पे डाल देंगे। और अब ये दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ आंसर की का डायरेक्ट objection का डायरेक्ट लिंक, ठीक है। तो सबसे पहले मैं दो कैंडिडेट का खोलूंगा, सबसे पहले उस कैंडिडेट को खोलूंगा जिसने ऑलरेडी objection लगा रखा है, ठीक है। तो इस लिंक के ऊपर दोस्तों हम क्लिक करते हैं। तो जैसे हम इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने ये इस तरह का पेज खुल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर भरना हमने, डेट ऑफ बर्थ भरनी है और फिर यहाँ पे सिक्योरिटी का पिन भरना है, ठीक है। तो ये हम डाल लेते हैं दोस्तों। तो ये डिटेल दोस्तों मैंने फिलअप कर ली है, ठीक है, ये डेट ऑफ बर्थ वगैरह। तो अब हम क्या करते हैं, इस लॉगिन के ऊपर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों जैसे हम इस लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा, ठीक है। व्यू चैलेंज आंसर की और व्यू omr sheet ये, ठीक है। तो अब हमने किसके ऊपर क्लिक करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है दोस्तों, व्यू चैलेंज आंसर की के ऊपर। दोस्तों इसके ऊपर क्लिक कर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाले खुल जाएगा, ठीक है। तो अब हम जैसे नीचे जाएंगे, ये दोस्तों इस कैंडिडेट ने ऑलरेडी लगा रखा है, ठीक है। छः ग्यारह में इसकी सेकंड शिफ्ट थी, ठीक है। इसके बुकलेट ये थी, क्वेश्चन आईडी ये है और इसने जो है ये करेक्ट आंसर ये है और ऑप्शन मतलब करेक्ट आंसर जो आंसर की में ये दे रखा है। तो हमने चैलेंज किया कि एक नहीं आएगा भाई, तीन आएगा, ठीक है। और इसके लिए यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगा दिया। तो यहाँ पर ये फीस वगैरह जो है पे हो रखी है, इसका हम प्रिंट आउट लेके रख सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों हो गया। तो यानी कि यहाँ पर इस कैंडिडेट ने एक objection लगाया है। अब ये कैंडिडेट कह रहा है कि मुझे दो objection और लगाने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, आपने सिर्फ objection लगाना तो सिर्फ एक ही बार लगाना है। ये गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी है जो इस कैंडिडेट ने कर दी है कि इसकी अब और कोई objection इसका नहीं लगेगा, ना ही आप objection को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये मैं यहाँ पर क्लिक करके देखो, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ लेकिन कहीं पर भी क्लिक नहीं हो रहा है, ठीक है। एक बार लगा दिया तो लगा दिया। तो अब दोस्तों मैं सेकंड कैंडिडेट का खोलूंगा जिसके ने objection लगाया ही नहीं अभी तक, और फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपने objection लगाना है। तो दोबारा से दोस्तों दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालते हैं। तो ये दोस्तों हमने डाल दिया, अब लॉगिन करते हैं हम।
तो दूसरे कैंडिडेट का दोस्तों हमने खोल लिया है, व्यू चैलेंज आंसर की पे हम क्लिक करते हैं। तो ये देख लेते हैं दोस्तों दूसरे कैंडिडेट का खुल गया है। अब हम आगे देखते हैं। अभी इस कैंडिडेट ने दोस्तों एक भी कोई objection अभी तक नहीं लगाया है, ठीक है। तो ये आप देखेंगे, यानी कि objection आप सिर्फ एक बार ही लगा सकते हैं, ठीक है। इन उन जिसने एक बार लगा दिया तो उसके ऑप्शन ही नहीं आएंगे ये, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर इस चीज़ को हमने in case the candidate want to submit documents in support of challenge of answer key they should upload PDF file with maximum size of 500 KB। यानी कि आपने मान लिया तीन क्वेश्चन है तो तीनों क्वेश्चन का दोस्तों एक ही पीडीएफ बना करके उनकी अपलोड करनी है। ऐसा नहीं कि बार बार आपने एक ही कि भाई अलग अलग अपलोड होगी, नहीं, एक ही पीडीएफ में तीनों क्वेश्चन के प्रूफ हो जाएंगे। वो सीक्वेंस वाइज लगा देना बस, ठीक है। प्रूफ जो है सीक्वेंस वाइज होने चाहिए एज अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा दोस्तों मान लिया एक कोई एक क्वेश्चन बता देता हूँ एक बार उसके लिए। मान लिया सौ नंबर क्वेश्चन दोस्तों, इसका आंसर है तीन, मैंने कह दिया कि भाई इसका आंसर आएगा दो, ठीक है। एनटी वालों ने तीन का रखा, मैंने कह दिया दो, ठीक है। उसके बाद ही जो है इसके आगे लगेगा। अब हमने क्या करना है कि ये चूज फाइल करना है, ठीक है। तो चूज फाइल कर लेते हैं। तो ये दोस्तों मैंने लगा दिया है, ठीक है। यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट हम लगा देते हैं, ठीक है। तो हमने क्या करना है, अभी आगे देखना है। अभी हम सबमिट एंड रिव्यू क्लेम्स देखते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इसके ऊपर आगे आएगा, ये देख सकते हैं हम बैड रिक्वेस्ट, ठीक है। अगर आपने कुछ भी मतलब वो किया तो क्या हो जाएगा, उप्स पेज टाइम्ड आउट, ठीक है। तो यानी कि टाइम आउट दिखा देगा आपका, लेकिन आपने सही चीज़ करनी है कि आपने अपनी पीडीएफ जो है सही होनी चाहिए। तो दोस्तों मैंने दोबारा से वो की, ठीक है। दोबारा से आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट कीजिए जो आपने सही नहीं लगाया है, तो वो आएगा टाइम आउट वगैरह कुछ इस तरह की। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर सौ नंबर क्वेश्चन पे हमने किया था, ठीक है। और आगे किया था हमने सर को भाई इधर, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ गया कि सौ रुपये आपने फीस पे करनी है, ठीक है। तो ये आगे हम देख लेते हैं, ये इस तरह से मैंने आपको बताया था कि दो नंबर मैंने किया हुआ है, ठीक है। तो ये व्यू सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी देख सकते हैं, आपने कुछ गलत लगा दिया मान लिया, तो आप यहाँ पर जो है जाकर देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है, save claim and pay fees. इसके बाद क्या करना, अगर आपने दोस्तों लगता कि आपने कुछ गलत लगा दिया तो आप क्या करेंगे, मॉडिफाई क्लेम पे जाएंगे, ठीक है। मॉडिफाई क्लेम पे ये देख सकते हैं दोस्तों, मैं मॉडिफाई क्लेम पे आ गया दोबारा से, तो आप अपने फर्स्ट पेज पे आ जाएंगे दोबारा से, ठीक है। तो अगर आपने आगे बढ़ाना है तो आप क्या करेंगे, उसके आगे जाएंगे और पे फीस कर देंगे, ठीक है। इससे आगे सिर्फ क्या करना, आपने फीस को पे करना है। आप यूपीआई आईडी से, गूगल पे वगैरह से किसी से भी फिलअप कीजिए। तो कहने का मतलब है दोस्तों, अगर आपने लगाना है तो सिर्फ आपने एक बार में ही सारे objection लगा देने हैं। और objection लगाने का डायरेक्ट लिंक आपको डायरेक्ट लिंक आपको यहाँ पर डाल दिया है HSSC CET Official पे, ठीक है। तो यहाँ पर और objection आंसर भी वो भी डाल रखे हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप इन यहाँ से जो है स्क्रीनशॉट ले, अपनी पीडीएफ बनाओ और अटैच कर दो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना दोस्तों, फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Thank you.